सो गाइस जैसा कि हमने पिछले एपिसोड में देखा कि शियाओ को मारने के लिए किनू खुद बैटल फ़ील्ड में आया था, इसीलिए शियाओ ने पेगोड़ा को बाहर निकाला था, जिसे देखकर किनू ने भागने की कोशिश की, मगर वो नहीं भाग पाया और धोखे से शियाओ पर हमला कर दिया था और वहाँ से भागने की कोशिश कर रहा था, तभी शियाओ ने उसे मार दिया और किनाओ को लेकर वहाँ से बाहर चला गया। शियाओ जब अपने मोम डेड से मिलने के लिए जा रहा था, तब फाइव एलिमेंट वाले माउंटेन ने शियाओ को रोक लिया था। अब हम देखते हैं कि इस एपिसोड की शुरुआत में हमें एक पेड़ दिखाया जाता है जिसके अंदर लाइट पावर फ्लो कर रही थी और उस पेड़ से एक लड़की को बाँध रखा था, जो कि दिखने में एक डाइन जैसी थी। उसके बाद ये सीन यही कट हो जाता है। फिर हम शियाओ को देखते हैं जो कि पेगोड़ा के साथ था। तभी पहाड़ से आवाज़ आती है कि ह्यूमन यू तुमने और इस पेगोड़ा ने लाइन क्रॉस की है, इसीलिए मैं तुम्हें आगे नहीं जाने दूँगा। और पहाड़ अपनी पावर को शियाओ की तरफ़ फ्लो करता है, जिसे देखकर शियाओ कहता है कि मैं बुलाओ माउंटेन पर अपने मोम डेड से मिलने के लिए आया था, जिस माउंटेन को तुम डिज्नीफाइड फिगर वाला प्लेस बोलते हो और जिसे तुम एथिक्स से लोड बताते हो, लेकिन मुझे नहीं लगता है कि यह जगह बिल्कुल वैसी है। तो पेगोड़ा शियाओ से कहता है कि तुमने ठीक कहा, लेकिन इस स्टूपिड माउंटेन का कोई मतलब नहीं है, यह भी बाकी लोगों की तरह बेकार है, इसीलिए अब मुझे अपने पावर दिखाने की खुजली हो रही है। तो चलो हम इससे लड़ते हैं। यह सुनकर माउंटेन पेगोड़ा से कहता है कि मुझे लगता है कि अभी तक तुमने अपर रियल्म के लोगों ने नहीं पकड़ा। तो पेगोड़ा कहता है कि तुम ठीक कह रहे हो, मैं बहुत जल्दी अपर रियल्म में हमला करूँगा और वहाँ के सभी लोग मेरे सामने अपने घुटने टेक देंगे। तो शियाओ कहता है कि मुझे इस बात से कोई आश्चर्य नहीं है कि तुम बेदवान माउंटेन पर क्यों छिप रहे थे, क्योंकि तुम्हें तो अपर रियल्म के लोगों से बदला लेना था। तभी माउंटेन अपने कुछ स्टोन को एक्टिवेट करता है, जो सभी स्टोन एक गोलेम डोल में कन्वर्ट हो जाती है, जो कि फाइव एलिमेंट माउंटेन फॉर्मेशन था। अब वो स्टोन एक डीमन एनिमल की तरह दिख रहा था। वो पेगोड़ा से कहता है कि चाहे कुछ भी हो, लेकिन मैं तुम्हें और इस लड़के को आगे नहीं जाने दूँगा। तो पेगोड़ा शियाओ से कहता है कि मैंने निर्माण फॉर्मेशन में किनू को नहीं मारा, लेकिन मैं मौका नहीं छोड़ूँगा। इस बार तुम आराम करने के लिए किसी आरामदायक जगह चले जाओ, मैं इस मेंटल माउंटेन के साथ खेलता हूँ। तो शियाओ कहता है कि क्यों ना हम मिलकर इसे मारे, मेरा तुम्हें अकेले छोड़ने का कोई मन नहीं है। तो पेगोड़ा कहता है कि पहले के युद्ध में मैंने कई सारी पावरफुल एनिमी को मारा है, लेकिन तब मेरी मदद करने के लिए कोई नहीं था, लेकिन तुमने बेदवान पर्वत से मुझे निकाला और आज सिर्फ़ मेरे पास तुम हो, मैं तुम्हें खोना नहीं चाहता। और पेगोड़ा अपने पावर से शियाओ को एक शील्ड में बंद कर देता है। ये देखकर शियाओ पूछता है कि तुम क्या करना चाहते हो? तो पेगोड़ा बताता है कि आज मेरी लड़ाई है, इसीलिए इस माउंटेन को मेरे लिए छोड़ दो और लड़ाई देखकर कुछ स्किल सीखने की कोशिश करो। तभी फाइव एलिमेंट माउंटेन जो कि एक स्टोन रोबोट में बदल गया था।
वो पेगोड़ा को मारने के लिए आगे बढ़ता है, जिसे देखकर शियाओ सोचता है कि इस माउंटेन की पावर को कम नहीं समझना चाहिए, ये पेगोड़ा को मार सकता है। तभी माउंटेन शियाओ से कहता है कि तुम यहाँ से भाग नहीं सकते, मैं तुम्हें मार दूंगा। तो पेगोड़ा शियाओ को दूर कर माउंटेन से कहता है कि तुम्हारा एनिमी मैं हूँ, तुम मुझसे लड़ो। ये सुनकर माउंटेन पेगोड़ा को अपने हाथ से पकड़ लेता है, लेकिन पेगोड़ा उसके हाथ से बच जाता है और माउंटेन पर हमला करके उसे कहता है कि तुम्हारा रिस्पॉन्स बहुत स्लो है। तभी शियाओ सेफ्टी शील्ड से बाहर निकलता है और सोचता है कि शियाओ को सीरियस देखने का यह पहला मौका है और पेगोड़ा रियल में काफी स्ट्रोंग है। वही माउंटेन को पेगोड़ा की बातों से गुस्सा आता है और वो फिर से पेगोड़ा को पकड़ने की कोशिश करता है, मगर पेगोड़ा माउंटेन के हाथ नहीं आता और उसे अपनी पावर से घेर कर मारने लगता है। मगर इस बार माउंटेन गुस्सा होकर पेगोड़ा को मारता है, जिस वजह से पेगोड़ा काफी दूर जाता है और माउंटेन से कहता है कि तुम इतने बेवकूफ हो कि मैंने थोड़ी सी चालाकी से तुम्हारी बॉडी की पावर को चुरा लिया, लगता है तुम्हारा दिमाग लंबे समय से नहीं चला, इसीलिए शायद वो खराब हो गया। तो माउंटेन कहता है कि तुम मेरी बॉडी को नहीं तोड़ सकते। तो पेगोड़ा कहता है कि कौन कहता है कि तुम्हारी बॉडी नहीं टूट सकती, अब मैं तुम्हारे साथ ऐसा खेल खेलूंगा जो तुम्हारे लिए काफी बड़ा है, और अपने पावर को एक्टिवेट करने लगता है, जिसे देखकर शियाओ को कुछ समझ नहीं आता और वो सोचता है कि पेगोड़ा क्या करने वाला है। वहीं पेगोड़ा माउंटेन से कहता है कि मैंने सुना है कि तुम्हारे नीचे बहुत सारा खजाना दबा हुआ है, उसे बाहर निकालने में मैं तुम्हारी मदद करूंगा, और अपनी पावर से जमीन में छेद करने लगता है। तभी माउंटेन पेगोड़ा को पकड़ता है, लेकिन पेगोड़ा ने अपने चारों तरफ सेफ्टी शील्ड एक्टिवेट कर रखी थी, जिस वजह से वो पेगोड़ा को नहीं पकड़ पाता और उसे कहता है कि तुम उस खजाने को यहाँ से हटा नहीं सकते, क्योंकि उसे दबाने में मुझे काफी मेहनत करनी पड़ी थी। अगर तुम उस खजाने को बाहर निकलने में मदद करते हो तो बाहर निकलकर अपर रियल में जाएगा और वहाँ के लोगों से लड़ाई करेगा। तो पेगोड़ा कहता है कि मुझे इन सब से क्या लेना देना है, अपर रियल के लोग बेफिक्र हैं, वो अभी भी नीचे आकर पैसा कमाना चाहते हैं, इसीलिए आज मैं उन्हें इतना बिजी कर दूंगा कि वो फिर कभी नीचे नहीं आएंगे। पेगोड़ा जिस खजाने की बात कर रहा था वो माउंटेन के नीचे बनी जेल के अंदर बंद एक डीमन टाइप आदमी था, जिसे पेगोड़ा आजाद करना चाहता था और पेगोड़ा ऐसा करने में कामयाब हो गया था। और उस डीमन मैन से कहता है कि अगर तुम मरना नहीं चाहते तो मैं कहता हूँ वैसा करो, तुम उन लोगों से अपना बदला लो जिन्होंने तुम्हें जमीन में गाड़ दिया था। यह सुनकर डीमन मैन जेल के अंदर से अपनी जंजीरों को तोड़कर बाहर निकलता है। यह देखकर माउंटेन को गुस्सा आता है और वो पेगोड़ा को मारने की कोशिश करता है। तभी डीमन मैन अपनी पावर से पेगोड़ा के चारों तरफ सेफ्टी शील्ड एक्टिवेट कर देता है। यह देखकर पेगोड़ा काफी खुश होता है और फिर से शियाओ के पास चला जाता है, जिसे देखकर शियाओ कहता है कि तुम तो डटकर लड़ने वाले थे, फिर क्यों भाग आए। तो पेगोड़ा कहता है कि तुम बस यहाँ से भागो, मैं इस माउंटेन के साथ अब सीरियस होकर नहीं लड़ूंगा, तुम उस डीमन मैन और अपर रियल्म के लोगों को लड़ने दो।
तो शियाओ कहता है कि तुम बहुत चालाक हो, तुमने अभी खुद कहा था कि तुम उस माउंटेन के साथ लड़ना चाहते हो तो फिर जाओ और उससे लड़ो। तो पेगोड़ा कहता है कि मैं उस माउंटेन से डर नहीं रहा हूँ और अगर मैं उससे नहीं लड़ रहा हूँ तो यह उसके लिए एक बड़ा वरदान है, इसीलिए अब इसे जाने दो। तो शियाओ सोचता है कि पेगोड़ा भी सही कह रहा है, लेकिन इस लड़ाई को देखने के बाद मैंने बहुत कुछ सीखा है, जैसे कि बाहरी ताकतों पर भरोसा न करके हमें खुद पर भरोसा रखना चाहिए। तभी पेगोड़ा शियाओ से कहता है कि मेरे साथ चलो, हम इस मौके का फ़ायदा उठाकर बुलाओ माउंटेन के ट्रेजर को लूटते हैं। तो शियाओ कहता है कि मुझे लगता है कि पहले हमें मेरे मोम डेड को बचा लेना चाहिए। तो पेगोड़ा कहता है कि अपने मोम डेड को बचाने के लिए तुम्हें कई सारी तकलीफें झेलनी पड़ेगी। तो शियाओ कहता है कि अपने मोम डेड को ढूँढने के लिए मैं कुछ भी कर सकता हूँ। ये सुनकर पेगोड़ा उसे कहता है कि ठीक है, फिर तुम मेरे साथ चलो, मैं तुम्हें रास्ता बताता हूँ। और फिर से शियाओ के सर पर जाकर लग जाता है। शियाओ अपने विंग पावर को एक्टिवेट कर लेता है। तो पेगोड़ा उसे कहता है कि अगर तुम अपने मोम डेड को बचा लेते हो तो फिर भी तुम्हें बुलाओ माउंटेन को छोड़ना पड़ेगा। तो शियाओ कहता है कि तुम ठीक कह रहे हो, मैं बिना किसी रीजन के यहाँ नहीं रुकना चाहता और वहाँ से उड़कर चला जाता है। वहीं पेगोड़ा शियाओ को एक फॉर्मेशन के पास ले आता है, जिसे देखकर शियाओ कहता है कि मेरे मोम डैड यहाँ है, मुझे लगता है कि वो ठीक होंगे, लेकिन ये फॉर्मेशन काफ़ी स्ट्रोंग है। और पेगोड़ा से कहता है कि क्या तुम इस फॉर्मेशन को तोड़ सकते हो? तो पेगोड़ा बताता है कि तुम फॉर्मेशन को तोड़ने में जल्दी मत करो, बुलाओ माउंटेन तुम्हारे मोम डैड को इल्यूजनरी स्पेस में फंसा सकता है, क्योंकि उन्होंने फॉर्मेशन में स्ट्रॉन्ग इच्छा शक्ति डाली है, इसीलिए तुम पहले ऊपर जाओ और अपने मोम डैड की एग्जैक्ट लोकेशन सर्च करो। अगर तुम्हें उनकी जगह का पता नहीं चलता और तुम फॉर्मेशन को तोड़ते हो तो उन्हें काफ़ी नुकसान होगा, इसीलिए तुम बस पहले अपने मोम डैड की एग्जैक्ट लोकेशन सर्च करो, उसके बाद मैं इस फॉर्मेशन को तोड़ने में तुम्हारी मदद करूँगा। ये सुनकर शियाओ कहता है कि तुम सही कह रहे हो और फॉर्मेशन के पास जाकर अपने मोम डैड को देखने लगता है, मगर फॉर्मेशन की वजह से वो अपने मोम डैड को नहीं देख पाता और शियाओ को अपने मोम डैड की ब्रेथ भी फील नहीं होती और वो ज़ोर से अपने मोम डैड को बुलाने लगता है। शियाओ के मोम डैड उसकी आवाज़ सुन लेते हैं और शियाओ की माँ जीलिंग से कहती है कि आवाज़ हमारे शियाओ की होनी चाहिए और वो भी शियाओ को आवाज़ लगाने लगती है। तभी पेगोड़ा शियाओ से कहता है कि हम आवाज़ तो फॉर्मेशन के अंदर भेज सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है कि फॉर्मेशन के अंदर पता नहीं चलता होगा कि आवाज़ कहाँ से आ रही है, इसीलिए तुम चुप रहो और पहले सही जगह ढूँढने की कोशिश करो। तभी जीलिंग दीवार को हाथ लगाकर कहते हैं कि मुझे लगता है कि शियाओ फॉर्मेशन के पास है, क्योंकि इस फॉर्मेशन की ब्रेथ के अलावा मुझे दूसरी ब्रेथ भी फील हो रही है, लेकिन हम कुछ नहीं कर सकते क्योंकि यह फॉर्मेशन कई मील तक फैला हुआ है और इसे तोड़ना हमारे लिए नामुमकिन है। तभी इनिंग फॉर्मेशन के अंदर से शियाओ को आवाज़ लगाती है, जिसे शियाओ सुन लेता है और रोते हुए सोचता है कि आखिरकार माँ में आपको मिल ही गया और दौड़ते हुए पूरे फॉर्मेशन को छूता जाता है। वहीं इनिंग भी शियाओ की तरफ़ दौड़ने लगती है और कहती है कि शियाओ इसमें सारा दोष मेरा है, क्योंकि मैंने तुम्हें स्टोन विलेज में छोड़ा था। ये बात शियाओ भी सुन सकता था और वो दौड़ता हुआ कहता है कि माँ मैं ठीक हूँ और मैं ठीक तरीके से बड़ा हुआ। यूनफेंग अपने बेटे की तरह मेरा ख्याल रखते हैं, पर अब मैं बड़ा हो गया हूँ तो मेरे बहुत सारे दोस्त भी हैं। और वो अपने कुछ दोस्तों के नाम अपनी माँ को बताता है और कहता है कि मैंने बहुत से ऐसे काम किए हैं जिनसे आपको खुशी होगी। तभी शियाओ और इनिंग के हाथ एक दूसरे से टच होते हैं। तभी उन्हें विजन आते हैं कि शियाओ और इनिंग आमने सामने है और शियाओ अपनी माँ को गले लगाता है। तो इनिंग शियाओ का हाथ पकड़कर कहती है कि तुम्हें यहाँ तक आने में कई प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी होगी। तभी जिलिंग इनिंग के पास आते हैं और उनका विजन टूट जाता है। जिलिंग फॉर्मेशन को छूकर कहते हैं कि क्या रियल में शियाओ है। तभी जिलिंग का टच शियाओ को फील होता है। ये सब देखकर पेगोड़ा शियाओ से कहता है कि तुम पास के बारे में बातें मत करो, क्योंकि बुलाओ माउंटेन यहाँ किसी को ज़रूर भेजेगा। इसीलिए तुम अपने मोम डेट को सेफ़ जगह ढूँढने के लिए कहो। उसके बाद मैं फॉर्मेशन तोड़ने में तुम्हारी मदद करूँगा। ये सुनकर शियाओ जिनिंग से कहता है कि आप माँ को किसी सेफ़ जगह ले जाइए और फॉर्मेशन की पावर को रोकने के लिए किसी स्पेशल चीज़ की प्रैक्टिस करें। उसके बाद मैं इस फॉर्मेशन को तोड़ दूँगा। तो जिलिंग शियाओ से कहते हैं कि फॉर्मेशन तोड़ने के लिए तुम्हें सावधान रहने की ज़रूरत है, क्योंकि उससे पहले भी मैंने इस फॉर्मेशन को तोड़ने की कोशिश की थी, लेकिन इसके पलटवार से मैं घायल हो गया। तो शियाओ कहता है कि मेरी चिंता करने की आपको कोई ज़रूरत नहीं है, मेरे साथ मेरा दोस्त है जो मेरी रक्षा करेगा। ये सुनकर जिलिंग कहता है कि हमारा शियाओ अब सच में बड़ा हो गया है। वहीं शियाओ अपनी पावर को एक्टिवेट करके डिवाइन सूट पहन लेता है और अपने डिवाइन स्पेयर को भी एक्टिवेट कर लेता है। उसके बाद पेगोड़ा अपनी पावर शियाओ को दे देता है। उसके बाद शियाओ अपने मोम डेट से कहता है कि मैं अब इस फॉर्मेशन को खत्म कर दूँगा। ये सुनकर जिलिंग अपने और इनिंग के ऊपर एक सेफ्टी शील्ड एक्टिवेट कर लेते हैं और शियाओ से फॉर्मेशन तोड़ने के लिए कहते हैं। शियाओ हवा में उछलकर अपने स्पेयर के फॉर्मेशन को तोड़ने की कोशिश करता है और इसी के साथ ये एपिसोड यहीं पर खत्म होता है। गाइस, आपको एपिसोड कैसा लगा मुझे comment बॉक्स में ज़रूर बताना और अगर आप ऐसी ही और वीडियोस देखना चाहते हैं तो इस वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.